ये बाबुओं ने ओडिसा के अंदर लूट मचाई है हमारे खणीज हमारे खदान बेच खाए है मैं आपको वादा करता हूँ बादपा की सरकार बनाओ जिन जिन लोगों ने ब्रस्टाचार किया है इस सभी बाबुओं को जैल के सलाखों के पीछे डालने का काम हम करें भायों बेनों मुझे बताओ महाप्रभु का रत्न बंडार पवित्र है या नहीं है अरे जोड से बोलो है या नहीं है महाप्रभु के रत्न बंडार की चाविया गूम हो गई डुप्लिकेट चावि बनाई इसकी रिपोर्ट गूम हो गई और कहते भी नहीं है कितना हेर फेर किया है मैं आपको कह कर जाता हूं एक बार 75 विदान सभा की सीटे जिता दो यहां हमारी सरकार बना दो महाप्रभु के रत्नभंडार की पाई पाई ढूंड कर उनको घुम करने वालों को हम सजा देने का काम करेंगे भाईयो बेनो हमारा ओरिसा समगर भारत में सबसे समरूद प्रदेश इसकी भूमी के निचे इतना कदीज है के पूरे देश का खजाना भर जाए मगर दुरभाग्य की बात है देश का सबसे समरूद प्रदेश का नागरिक मेरा ओडिया भाई देश में सबसे गरीव है आज ओडिया युवा नौकरी के लिए अपनी युवा पत्नी को छोड़ कर बुड़े माबाप को छोड़ कर गुजरात हरियाना महराश्ट तेलंगाना जमिलनार जाता है पांच बार पांच साल के लिए ओडिसान मोदी जी को दे दीजिए हम ओडिसा में आप सबको नौकरी और रोजगारी मिले ऐसी व्यवस्ता भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार करें उझे बताओ ओडिसावालों हर घर को हर गरीब को पांच लाग तक का सारा इस इलाज फ्री ओप कोश्ट मिलता है आई समान भारत योदना का हमारे ओडिया वास्यों को भी मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए जोर जबलो मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए यह रोक कर बैठे, नविन बाबु को रिटायर कर दो, आईशमान भारत योदना, हम सो दिन में लागू कर देंगे, सो दिन भायों बैनों, भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार, गरीब कल्यान करने वाली सरकार आदिवासी, दली, पिछड़ा समाज, माताए, बेने, युवाए, किसान, उसका कल्यान करने वाली सरकार